Hello friends, welcome to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी को पता है कि एसबीआई क्लर्क प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन हो चुका है। एसबीआई क्लर्क मेंस के एग्जामिनेशन का आप लोग इंतजार कर रहे हैं। चार सेंटरों पे एग्जाम होगा, उसके बाद एसबीआई क्लर्क मेंस का भी एग्जामिनेशन हो जाएगा रिजल्ट आने के बाद। अब दोस्तों सवाल ये उठता है, इसमें आपको पता होगा कि आईबीपीएस आरआरबी का भी एग्जामिनेशन एक अगस्त से स्टार्ट है। अब सवाल ये उठता है कि S B I P O, S B I P O का NOTIFICATION कब आउट होगा? S B I P O 2021 का NOTIFICATION जो है ये कब आउट होगा, इसको लेकर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है दोस्तों। ये खबर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट होगा कि इस वीडियो को पूरा देखिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह के वीडियोस आपको मिलते रहे। और आपको मैं आर आर बीज़ की तैयारी भी करा रहा हूँ, एस बी आई क्लर्क मेंस की भी तैयारी कराऊंगा, इसलिए ज़रूर से ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आप सभी को पता है कि एस बी आई क्लर्क प्रीलिम्स का जो एग्जामिनेशन है वो जुलाई में ख़त्म हो चुका है। 10 जुलाई से 13 जुलाई के बीच में एग्ज़ाम था। वहीं अगर इसके मेंस की बात करें दोस्तों तो ये चार सेंटरों पे जो एग्जामिनेशन नहीं हो पाया था उसके कारण मेंस एग्जामिनेशन टाल दिया गया है, रिजल्ट भी आउट नहीं हुआ है। उन चार सेंटरों पर पहले एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जा कर के S B I clerk mains का एग्ज़ाम हो पाएगा। ऐसे में sbi po 2021 का NOTIFICATION कब आएगा? आप अगर पिछले साल जाएं तो sbi po 2021 का जो नो-, 2020 का जो NOTIFICATION आया था दोस्तों वो नवंबर मंथ में आया था, आप सभी को पता होगा। और इसका प्रीलिम्स और मेंस दोनों का दोनों एग्ज़ाम जो है वो जनवरी में ही हो गया था। सोचिए दोस्तों, जनवरी में ही प्रीलिम्स भी हो गया, उसका रिजल्ट भी हो गया, मेंस भी एग्ज़ाम जनवरी में ही हो गया था इसी साल। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा फास्ट प्रोसेस होता है एसबीआई का। तो अब ऐसे में sbi po का NOTIFICATION जो है वो कब आने के चांसेस हैं? तो अगर आप अगस्त महीने में देखेंगे तो अगस्त महीने में पूरा अगस्त जो है उसमें आर आर बीज़ के एग्जामिनेशन होंगे। हो सकता है कि आई बी पी एस क्लर्क का भी एग्ज़ाम होगा। हालांकि आई बी पी एस क्लर्क का जो एग्ज़ाम है वो थोड़ा सा पोस्टपोन हो सकता है क्योंकि इसका जो NOTIFICATION है उसको रोक दिया गया है, कोई लैंग्वेज का इशू हो गया है, इसके कारण इसका NOTIFICATION को रोक दिया गया है। तो जब, जब तक इसका NOTIFICATION और फॉर्म फिलिंग रिज्यूम नहीं होता है तब तक आप, अ, न्यू डेट्स का इंतज़ार कर सकते हैं क्योंकि न्यू डेट्स ही आने वाला है। अ, उस टाइम पे एग्जामिनेशन होना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। अगर दो चार दिन में सॉर्ट आउट हो जाता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि एग्जामिनेशन 28, अ, अगस्त को ही हो जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस लग रहा है कि एग्जामिनेशन जो है वो पोस्टपोन ही होगा क्योंकि फॉर्म फिलअप होगा तो फिर से 15-20 दिन का टाइम मिलेगा, तो वैसे में तो 20, अ, अगस्त हो ही जाएगा, तो वैसे में एग्ज़ाम होना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि सितंबर का क्या सिचुएशन है। तो सितंबर में देखेंगे तो आपका मेंस एग्जामिनेशन जो है आर आर बीज़ का मेंस एग्जामिनेशन वो सितंबर में है। तो क्या अक्टूबर में सही समय है एग्ज़ाम होने का sbi PO का? तो अक्टूबर में भी आप देखेंगे तो उस समय आई बी पी एस पीओ का प्रीलिम्स है, आई बी पी एस पीओ का उसके बाद मेंस एग्जामिनेशन नवंबर में है। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि अगस्त के महीने में, अगस्त के दूसरा या तीसरा वीक में sbi PO का NOTIFICATION देखने को मिल सकता है, क्योंकि sbi PO का NOTIFICATION अगर अगस्त महीने में आता है और पूरा अगस्त अगर फॉर्म फिलअप करने के लिए दिया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि अक्टूबर में प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि उसमें आई बी पी एस पीओ का प्रीलिम्स भी होना है, तो उसी के आसपास किसी डेट्स में sbi PO prelims भी हो सकता है। दोस्तों ये चांसेस हो सकते हैं क्योंकि कई लोग कह रहे हैं कि इस बार SBI PO का जो एग्जामिनेशन है वो फिर से नवंबर में नोटिफिकेशन आएगा और जनवरी में एग्ज़ाम होगा। ऐसा नहीं है दोस्तों, पिछला सिचुएशन जो था, पिछले बार का जो सिचुएशन था वो थोड़ा सा अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन था, हम लोगों को पता नहीं था, वैक्सीन नहीं आई थी, कोरोना नया बीमारी था। लेकिन इस बार जो है सब कुछ आपको पता है कि 40 करोड़ से ज़्यादा लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं, तो अभी हम लोग के पास बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, इसलिए एग्जामिनेशन जो है दोस्तों वो समय से होना चाहिए, क्योंकि 2021 में एग्जामिनेशन तो नहीं ना हो, 2022 में एग्जामिनेशन तो नहीं होगा, क्योंकि पिछला सा, साल का जो नोटिफिकेशन आया था 2020 में आया था और एग्जामिनेशन 2021 में हुआ था। तो इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए, इसी साल एग्जामिनेशन हो जाएगा, 2021 में ही एग्जामिनेशन ख़त्म हो जाना चाहिए। तो नोटिफिकेशन आप जैसा कि मैंने आपको बताया सेकेंड वीक ऑफ अगस्त में आएगा और मोस्ट प्रोबेबली एग्जामिनेशन जो है वो अक्टूबर के महीने में हो जाएगा। अक्टूबर के महीने में प्रीलिम्स और नवंबर में मेंस होने के चांसेस है। हो सकता है कि थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर में प्रीलिम्स हो जाए और मेंस का एग्जामिनेशन जो है वो नवंबर में हो जाए। 27 नवंबर को IBPS PO का मेंस है, उससे पहले SBI PO का मेंस होने के चांसेस हैं। और जो फाइनल सिलेक्शन है दोस्तों दिसंबर जनवरी तक आपका पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस हो सकता है। तो ऐसे में दोस्तों आप उम्मीद कर सकते हैं कि SBI PO का नोटिफिकेशन अगस्त में आएगा और इसका वैकेंसी कितना रहेगा इसके ऊपर भी हम लोग बात करते हैं। तो वैकेंसी दोस्तों इसमें चेंजेस नहीं होता। कई लोग कह रहे थे कि 5000 वैकेंसी आया है sbi clerk का तो इसका 1200 1300 आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका वैकेंसी उतना ही आएगा, 1900। बहुत ज़्यादा ख़राब सिचुएशन होगा तब जाके 1900, नहीं तो 2000, 2100, इससे ज़्यादा वैकेंसी नहीं आता। यही तीन फिगर के आसपास वैकेंसीज रहती है, 1900, 2000, नहीं तो 2100। तो दोस्तों आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है। और अगर पिछले साल किसी कारणवश आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया था तो आप सिलेक्शन इस बार ले सकते हैं अच्छी तैयारी करके। दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल एग्जाम लेवल के क्वेश्चंस कराता हूँ। मैं वही क्वेश्चंस कराता हूँ दोस्तों जो एग्जामिनेशन में आते हैं। आलतू फालतू के क्वेश्चंस अपलोड नहीं होते हैं इस चैनल पर, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। Thank you so much for watching this video.